दोस्तों मेरे पास काफ़ी सारे डीएम्स आते हैं, लोग मुझे मेल करते हैं और अपने चैनल का यूआरएल भेज देते हैं और लिखते हैं कि सर हमारे चैनल को चेक कर लीजिए, हमने कोई सेटिंग में कमी तो नहीं छोड़ रखी है, क्या हमने हमारे चैनल पे सभी सेटिंग्स बराबर कर रखी है। तो मैंने सोचा यार सभी को मैं इंडिविजुअली तो नहीं बता सकता, तो एक वीडियो बनाता हूं जिसमें YouTube की सारी सेटिंग्स के बारे में हम प्रैक्टिकली बात करेंगे। तो आज ये वीडियो है, आ, वीडियो की लेंथ थोड़ी ज़्यादा हो सकती है, 20 मिनट्स के आसपास आपको लगेगा, बट आपको YouTube चैनल की जितनी भी सेटिंग्स होती है सबके बारे में बारीकी से नॉलेज देने की कोशिश करूंगा। हो सकता है कुछ सेटिंग्स के बारे में आपको पहले से पता हो, हो सकता है बहुत सारी सेटिंग्स आज आपको नहीं पता चले, बट जितनी भी सेटिंग्स आज मैं बता रहा हूं YouTube चैनल की वो सभी के चैनल पे कंप्लीट होनी चाहिए। तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा, जो भी सेटिंग्स आपने मिस की हुई है उनको आप अपने चैनल पे कंप्लीट कर लीजिएगा। और वीडियो देखने के बाद आपके दिमाग में कोई सवाल, कोई भी शंका हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे कंटेंट आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये वाला जो वीडियो ये हमने दो पार्ट में बनाया है। 10 मिनट तक मैं आपको अलग तरह की सेटिंग के बारे में बात करूंगा और उसके बाद हम दूसरी तरह की सेटिंग के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम पहले तरह की जो एक्चुअल में YouTube चैनल की सेटिंग्स होती है उनको थोड़ा बारीकी से समझा देते हैं।
तो यहाँ पे दोस्तों मैंने अपना जो दूसरा चैनल है क्रिएटर गाइड ये ओपन किया हुआ है और इस चैनल पे मैं आपको सारी की सारी सेटिंग्स करके बताऊंगा कि कैसे हम सेटिंग्स कर सकते हैं। और अगर आप मोबाइल यूज़ कर रहे हैं तो गूगल क्रोम यूज़ कर सकते हैं, डेस्कटॉप वर्जन, और आप सेटिंग कर सकते हैं। और सेटिंग को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। पहला पार्ट जो है उसके लिए हमने चैनल जैसा ओपन किया और यहाँ पे जो मैनेज वीडियो है इस पे हमें क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया मैनेज वीडियो पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पहला जो पार्ट है वो तो क्लियर क्लियर यहाँ पे सेटिंग लिखा हुआ है और सेटिंग पे जाके क्लिक कर देते हैं। सेटिंग पे जाके मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप समझते हैं कौन कौन सी सेटिंग हमें करनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए जनरल है सबसे पहले, तो इसमें यहाँ पे डिफ़ॉल्ट यूनिट्स का ऑप्शन आता है यूएसडी और डॉलर। तो आप अपनी जो अर्निंग है यूट्यूब की वो किस रूप में देखना चाहते हैं, यूएस डॉलर के रूप में, तो आप यहाँ से सब चेंज कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ से आईएनआर में भी चेंज कर सकते हैं, तो आपको जो आपकी अर्निंग है वो इंडियन रुपीज़ में दिखाई देगी। अगर मैं आईएनआर चेंज कर दूंगा तो इस तरीके से इंडियन रुपीज़ में दिखाई देगी, और यूएस डॉलर में करनी है तो आप यूएस डॉलर में कर सकते हैं। बाकी भी आप किसी भी देश की करेंसी में इसको सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे दूसरा जो ऑप्शन आता है वो आता है चैनल का। चैनल पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आप समझ लीजिएगा कि यहाँ पे तीन सेटिंग्स है टोटल, बेसिक, एडवांस और फीचर। सबसे पहले हम बेसिक समझ लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आता है कंट्री ऑफ रेजिडेंस, तो मैं इंडिया से हूँ तो मैं इंडिया ही रखूँगा। और यहाँ पे आता है कीवर्ड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अगर आप सही से करेंगे तो चैनल पे भी ग्रोइंग में बहुत बेनिफिट होगा। तो देखिए थोड़ा ध्यान से समझिए, ये जो चैनल है ये चैनल के कीवर्ड्स होते हैं। मैंने बहुत सारे जो चैनल चेक किए हैं उन पर चैनल कीवर्ड्स होते ही नहीं है, तो आप चैनल कीवर्ड में जरूर डालें। चैनल कीवर्ड क्या होते हैं? वो कीवर्ड्स जिनको मतलब सर्चेबल कीवर्ड इसमें डाल दे। जैसे मेरा ये चैनल है क्रिएटर गाइड, तो मैंने क्रिएटर गाइड ही डाल दिया, कोई सर्च करेगा तो मेरा रैंक करेगा। अर्न मनी ऑनलाइन मैंने डाला क्योंकि मैं अर्न मनी ऑनलाइन के भी वीडियो यहाँ पे डालूंगा। अफिलिएट मार्केटिंग, मतलब जिस टाइप की वीडियोस मुझे यहाँ पे पोस्ट करनी चैनल पे, उसके रिगार्डिंग कुछ कीवर्ड्स यहाँ पे आपको डाल देने चाहिए, इससे बहुत बेनिफिट्स होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम एडवांस सेटिंग की। एडवांस सेटिंग में हम गए, अब एडवांस सेटिंग को थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे मेड फॉर किड्स वाला सबसे पहले सेक्शन आता है। तो देखिए मेरा चैनल कोपा में नहीं है, यानी मेरा चैनल जो है मैं बच्चों के लिए कंटेंट नहीं बनाता, तो मैंने नो किया हुआ है। अगर आप बच्चों के लिए कंटेंट बनाते हैं तो आपको यस करना पड़ेगा, अदरवाइज आप नो करिए, सबसे बेस्ट है। तो मैंने नो कर दिया, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे अगर वो कहता है गूगल एड्स अकाउंट लिंकिंग, इससे आपको कोई मतलब नहीं है क्योंकि जब ये मोनेटाइज होता है तो ऑटोमेटिक हो ही जाता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आता है ऑटोमेटिक कैप्शन, तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक कैप्शन है, तो अगर आपको चाहते हैं कि आप कैप्शन जो है ऑटोमेटिक आपकी वीडियोस में लग जाए तो आप इसको टिक कर सकते हैं। मेरे को ये नहीं चाहिए तो मैंने इसको बंद किया हुआ है फिलहाल। इसके अलावा सेटिंग आती है सब्सक्राइबर काउंट की, इसको भी आप समझ लीजिए। सब्सक्राइबर काउंट का मतलब ये है कि जो आपके सब्सक्राइबर है वो आपको हाइड करने हैं तो आपको इसको अनटिक करना पड़ेगा, और अगर आप चाहते हैं कि आपके सब्सक्राइबर लोग देख सके तो आप इसको टिक करके रखें, ठीक है। ये एडवर्टाइजमेंट है डिसेबल इंटरेस्ट बेस्ड एड्स, तो इसको आप डिसेबल ना करें क्योंकि अगर आप इसको डिसेबल कर देंगे तो इंटरेस्ट बेस्ड जो एड है वो दिखाई नहीं जाएंगे, तो आपकी थोड़ी चैनल की अर्निंग थोड़ी डाउन हो सकती है, तो इसको आप अनटिक ही रहने दें, ठीक है। इसके बाद नीचे आ गया allow viewers to clip my content, तो क्लिप का जो एक फीचर है नया, आपने देखा होगा क्लिप का एक फीचर है, तो क्लिप कट करके कोई किसी को सेंड कर सकता है या नहीं, वो ये चीज़ पूछ रहा है। तो इसको क्या करें आप, यस करें, कर सकता है कोई। अगर आप नहीं चाहते कि कोई आपकी क्लिप सेंड करे किसी भी कंटेंट में से तो आप इसको अनटिक कर दें, वरना आप टिक रखें। इसके बाद आता है रिमूव यूट्यूब अकाउंट, तो भाई यूट्यूब अकाउंट तो कौन ही रिमूव करेगा। और फिर आता है मैनेज यूट्यूब अकाउंट, तो यहाँ पे मैनेज यूट्यूब अकाउंट पे क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पे आप मैनेज कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैनेज कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें आ जाती हैं। इसके बाद यहाँ पे नीचे आता है एडवांस सेटिंग, ठीक है। एडवांस सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपकी चैनल की आईडी है और ये यूज़र आईडी है। ये चैनल आईडी और जो यूज़र आईडी है इनको आप कॉपी करके रख सकते हैं, बाकी बाद में भी आपको मिल जाते हैं, क्योंकि जब भी आपको कोई प्रॉब्लम होगी आपके चैनल पे तो चैनल आईडी यूट्यूब वाले आपसे मांगेंगे, वो ये वाली आईडी होगी। बाकी नीचे मूव कर सकते हैं आप चैनल को, आप डिलीट कर सकते हैं, ये चीज़ अपने काम की नहीं है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आते हैं फीचर एलिजिबिलिटी, तो यहाँ पे ये दोनों इनेबल्ड है ऑलरेडी। इनको इनेबल करने का मतलब ये है कि आप वीडियो अपलोड कर सकते हैं, प्लेलिस्ट क्रिएट कर सकते हैं, कोलैबोरेशन कर सकते हैं, पंद्रह मिनट से ज़्यादा बड़ी वीडियो डाल सकते हैं, कस्टम थंबनेल डाल सकते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। तो ये ऑलरेडी इनेबल्ड आपकी हो जानी चाहिए। और यहाँ पे देखिए ये इनके फीचर है, सॉरी हाँ मैं आपको दिखाता हूँ, ये टोटल फीचर है, ये फीचर हमको मिल जाते हैं, ठीक है। वेरीफाई फ़ोन नंबर है, फ़ोन नंबर से वेरीफाई करना जरूरी है चैनल बनाते वक्त, तो ये हुआ पड़ा है, अगर नहीं करेंगे तो आप जो है ये वाले फीचर यूज़ नहीं कर पाएंगे, जैसे थंबनेल नहीं लगा पाएंगे, इस तरह का फीचर। चलिए अब बढ़ते हैं हम अपलोड डिफ़ॉल्ट में। ये सेटिंग बहुत ज़रूरी है, करनी चाहिए आपको, थोड़ा समझा देता हूँ। अपलोड डिफ़ॉल्ट का मतलब ये है कि हमने कोई चीज़ सेट करके रख दी, किस किस में कर सकते हैं हम, टाइटल में कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में कर सकते हैं, विजिबिलिटी के अंदर भी हम कर सकते हैं, इसके अलावा हम कर सकते हैं टैग के अंदर। यहाँ पे देखिए टैग्स है, तो जो आप पहले से लगा के रखेंगे, जब भी आप कोई वीडियो अपलोड करेंगे बार बार आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपके ऑटोमेटिकली वो कीवर्ड्स आ जाएंगे। अब देखिए मैंने यहाँ पे टैग्स पे दो कीवर्ड ऑलरेडी लगाए हुए हैं, जैसे क्रिएटर गाइड और hindi, ये मैंने लगाए हुए हैं क्योंकि मैं hindi में कंटेंट बनाता हूँ और क्रिएटर गाइड चैनल करने में। इसके अलावा जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करता हूँ, वीडियो के हिसाब से इसमें टैग ऐड कर देता हूँ, बाकी रहता है। विजिबिलिटी को मैं हमेशा लिस्टेड रखता हूँ क्योंकि मैं वीडियो को पब्लिश करने से पहले एक बार चेक करता हूँ कि मेरी जो अपलोड है वो सही हुई है कि नहीं हुई है, कीवर्ड वगैरह सब लगे हैं कि नहीं लगे, तो मैं लिस्ट मोड पे उसको रखता हूँ। और मैंने डिस्क्रिप्शन में भी कुछ चीज़ें हैं जो मैंने ऑलरेडी अपलोड डिफॉल्ट में टाइप की हुई है, जैसे अबाउट this video, तो मैं वीडियो के नीचे जो भी अबाउट होता है लिख देता हूँ। व्लॉग चैनल का मैंने अपना जो है लिंक यहाँ पे पेस्ट किया हुआ है, तो आप भी यहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने सोशल मीडिया के लिंक भी दे सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे डाल रखे हैं। तो अब क्या होता है कि जब मैं वीडियो अपलोड करता हूँ ना, मुझे बार बार सोशल मीडिया के लिंक जो है वो लगाने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली लगे हुए आ जाते हैं। इसके बाद यहाँ पे एडवांस सेटिंग में हम जाते हैं, एडवांस सेटिंग को थोड़ा समझा देता हूँ। यहाँ पे वही ऑटोमेटिक चैप्टर है, या बात करते हैं चैप्टर मैंने आपको समझा ही दिया। अब यहाँ पे बात करते हैं लाइसेंस की। तो लाइसेंस देखिए एक होता है स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड लाइसेंस का मतलब ये है कि हमने जो वीडियो अपलोड किया है उसमें से कोई भी पार्ट कट के करके या आपकी वीडियो कॉपी करके कोई डालेगा तो हम उसको कॉपीराइट स्ट्राइक भेज सकते हैं। और अगर मैं यहाँ पे क्रिएटिव कॉमन कर दूंगा तो उसका मतलब ये है कि वो बंदा आपको एट्रीब्यूट कर सकता है, यानी एट्रीब्यूट कर सकता है, क्रेडिट दे सकता है और वीडियो को वो भी यूज कर सकता है। तो यहाँ पे मैं स्टैंडर्ड ही रखूँगा, आपको भी स्टैंडर्ड रखना चाहिए। कैटेगरी यहाँ से आप अपने चैनल के हिसाब से जो भी है चूज कर सकते हैं। मेरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी है तो मैंने यही किया हुआ है। इसके अलावा वीडियो लैंग्वेज मैंने hindi कर रखी है क्योंकि मैं hindi में ही इसको रखता हूँ। इसके अलावा कोई डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज है तो वो भी आप यहाँ डाल सकते हैं, रिंग और कैप्शन सर्टिफिकेट यहाँ पे आप डाल सकते हैं, जिसकी अभी मुझे रिक्वायरमेंट नहीं है। आप कमेंट की बात है, इसको थोड़ा समझ लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये है कमेंट्स। तो एक तो है ना कमेंट्स में सेटिंग में क्या होता है, पहला अगर मैं टिक करूंगा तो सारे कमेंट्स अलाउ, तो कोई किसी भी तरह का कमेंट करेगा सारे पब्लिक हो जाएंगे। मैंने लिखा होल्ड पोटेंशियली इनअप्रोप्रिएट, यानी कुछ बेकार से जो कमेंट होते हैं इनअप्रोप्रिएट होते हैं वो होल्ड पर रख लेगा। अब इंक्रीज स्ट्रिक्टनेस, इसको भी मैं यहाँ पे अब टिक करूंगा, ये एक्सपेरिमेंट के तौर पे चल रहा है यूट्यूब पे, तो मैंने इसको टिक कर दिया। थोड़ा और स्ट्रिक्ट हो जाएगा, यानी जो फालतू के कमेंट्स होंगे वो होल्ड हो जाएंगे, उनको मैं रिव्यू करूंगा, रिव्यू करने के बाद ही अप्रूव करूंगा तो लोगों को दिखेंगे, अदरवाइज नहीं दिखेंगे। थोड़ा स्पैमिंग कम होती है इसको आप टिक करेंगे तो।
अगर आप सारे के सारे कमेंट रिव्यू के लिए होल्ड करना चाहते हो तो उसको भी आप कर सकते हो, और आप चाहते हो कि डिसेबल ही कर दूं मैं कमेंट, कोई मेरी वीडियो के नीचे कमेंट ही ना करे तो हम डिसेबल भी कर सकते हैं। लेकिन बेस्ट ये है, ये वाला जो सेकंड ऑप्शन है और स्ट्रिक्टनेस है, ये बेस्ट ऑप्शन है, तो ये कर सकते हैं। इसके बाद नीचे वाला देखिए, ये है लाइक जो है, अब डिसलाइक तो रहा नहीं, लाइक को जो अपना लाइक का बटन है उसको आप हाइड करना चाहते हैं तो आप अनटिक कर दीजिए, और आप चाहते हैं कि नहीं लाइक का बटन रहे तो आप इसको टिक कर दीजिए। तो मैं तो चाहता हूँ कि भाई लोगों को मेरा लाइक दिखे, तो मैंने यहाँ पे टिक किया हुआ है। इसके बाद आता है मोनेटाइजेशन। अब मोनेटाइजेशन में मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे देखिए टाइप ऑफ एड्स है, तो मैंने सारे टिक किए हुए हैं कि भाई मेरी वीडियो पे display ads, overlay ads, sponsor card, skippable video ads और नॉन स्किपेबल वीडियो एड्स सारे चलने चाहिए, तो आप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए ये है during video mid roll ad, यानी अगर आठ मिनट से बड़ी मैं वीडियो डालता हूँ तो बीच में ऑटोमेटिक ही यहाँ पे ऐड लग जाने चाहिए। तो यूट्यूब क्या अपने एल्गोरिदम के हिसाब से बीच में, अ, मल्टीपल ऐड प्लेस कर देता है, तो ये ऑप्शन मैं इस तरीके से यहाँ पे रखता हूँ। इसके बाद आता है परमिशंस। चलिए परमिशन पे भी हम चले जाते हैं। यहाँ पे परमिशन में गया तो यहाँ पे जो मेल आईडी आपको दिख रही है ओनर है चैनल का। अगर मैं किसी को इनवाइट करता हूँ, मान लीजिए मुझे मैनेजर रखना है अपने चैनल पे, तो मैं यहाँ पे इनवाइट करके उसकी ईमेल आईडी डाल दूंगा और उसको मैनेजर रख दूंगा, ताकि वो भी मेरे चैनल को थोड़ा थोड़ा बहुत हैंडल कर पाएगा जो भी उसको मैं परमिशन दे रहा हूँ। तो इस तरीके से हम यहाँ पे जो है ना मैनेजिंग परमिशन दे सकते हैं। देखिए मैनेजिंग परमिशन दे सकते हैं अगर ब्रांड अकाउंट है तो, बट मैं सिंगल ही काम करता हूँ, मैं खुद ही अपलोड करता हूँ, तो मैं यहाँ पे ओनर खुद ही हूँ, मैंने किसी को इन्वाइट नहीं किया, वरना आप इन्वाइट करके उसका मेल आईडी डाल सकते हो, उसे परमिशन दे सकते हैं। अब चलते हैं हम कम्युनिटी के अंदर। इस सेटिंग को थोड़ा समझ लीजिए, काफ़ी कमाल की है। ऑटोमेटेड फिल्टर है, डिफ़ॉल्ट है और यहाँ पे चैनल की गाइडलाइन है। तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट तो मैंने I think आपको समझा दी है कि मैं इस तरीके से अभी आपको समझाई मैंने इस तरीके से। चैनल की गाइडलाइन को थोड़ा समझा देता हूँ। देखिए चैनल गाइडलाइन क्या है, अभी एक्सपेरिमेंट चल रहा है। यहाँ पे आप तीन गाइडलाइन खुद की बना सकते हैं, तीन ही है मेरे हिसाब से। ऐड कर दीजिए, इसको ऐड कर देंगे। यहाँ पे एक ये यहाँ पे देखिए, मतलब कोई भी जो कमेंट्स होते हैं ना उनमें आप अपनी गाइडलाइन खुद की भी बना सकते हो और यहाँ पे आप लिख सकते हैं। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं, बट मुझे अभी ये कुछ खास काम का नहीं लग रहा तो मैं इसको यूज नहीं करता। बाकी आप दो गाइडलाइन यहाँ पे लिख के एक और ऐड भी कर सकते हैं और यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं, बट मुझे अभी कोई काम का लग नहीं रहा। अगर बहुत ज़्यादा काम का होगा तो मैं इस पर बाद में कभी वीडियो बना दूंगा, तो इसको आप ऐसे खाली रखें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आता है ऑटोमेटेड फिल्टर्स, इसको आप समझ लीजिए, बहुत काम की चीज़ है। देखिए आप चाहें तो कमेंट में किसी को मॉडरेटर बना सकते हैं, तो अभी मैंने किसी को मॉडरेटर नहीं बनाया, आप चाहें तो उसके चैनल का यूआरएल डाल देंगे, वो मॉडरेटर बन सकता है आपके चैनल के कमेंट्स का, ठीक है। इसके अलावा अप्रूव कर सकते हैं किसी भी यूजर को, ठीक है, उसकी ईमेल आईडी आपको यहाँ डाल, चैनल यूआरएल डालना पड़ेगा। ये हिडन यूजर्स हैं, कुछ यूजर्स ऐसे होते हैं जिनको हम हिडन कर देते हैं, ठीक है, तो हिडन कर देते हैं, यानी ये वाले जो वो यूजर है जिनको हमने ब्लॉक कर रखा है, मतलब फालतू के कमेंट या स्पैमिंग करते हैं ये लोग, तो हमने कर रखा है, ठीक है। ये लाइव रिडायरेक्ट का भी ऑप्शन है कि आप लाइव को भी इससे भी रिडायरेक्ट कर सकते हैं। ये अभी कुछ दिन पहले ही एक ये आया था अपडेट, इसके बारे में मैंने बताया भी था, ठीक है।
एक यहाँ पे जो नीचे वाला है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझ लीजिए। ब्लॉक वर्ड्स, मैंने क्या कुछ वर्ड्स हैं जो ज़्यादा लोग स्पैम करते हैं, जैसे प्यार दो प्यार लो, है ना, रिटर्न दो, सब फोर सब, ये कुछ लोग गाली वाली लिख देते हैं, कुछ फालतू की जो वर्ड्स हैं वो मैंने यहाँ पे डाल रखे हैं। अब इसका मतलब ये है कि जब भी कोई ऐसे वर्ड यूज़ करके हमारे चैनल पे कमेंट करेगा तो वो या तो होल्ड हो जाएंगे, स्पैम में चले जाएंगे, कमेंट्स विजिबल नहीं होंगे। और एक है ब्लॉक लिंक्स, इसको मैंने ब्लॉक कर रखा है, इसलिए कर रखा है ताकि हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर कोई भी अपने लिंक शेयर ना करे, वरना कमेंट्स में लोग लिंक शेयर करके बहुत स्पैमिंग करते हैं। अगर आप इसे टिक कर देंगे लोग लिंक्स शेयर कर पाएंगे, मैंने टिक कर दिया लिंक शेयर नहीं कर पाएंगे। इसके बाद आता है एग्रीमेंट, और ये एग्रीमेंट है, ये आप पढ़ सकते हैं अपने एग्रीमेंट, ठीक है। ये आप यहाँ पे जो है यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम की जो भी कंडीशंस होती हैं वो सारे एग्रीमेंट यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने आपको ये सेटिंग का फर्स्ट पार्ट पूरा समझा दिया। इसके बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पे इसको सेव कर देंगे।
तो दोस्तों आपने सेटिंग्स के बारे में समझ लिया। अब हम चैनल की जो कस्टमाइजेशन की सेटिंग होती है, हम चैनल को कैसे कस्टमाइज करते हैं वो थोड़ा समझाने की कोशिश करते हैं।
अब यहाँ पे सेकंड पार्ट की बात कर लेते हैं। सेकंड पार्ट पे समझने के लिए आपको यहीं पे आना पड़ेगा वापस चैनल कंटेंट पे, चैनल कंटेंट है, और यहाँ पे आना पड़ेगा कस्टमाइजेशन। कस्टमाइजेशन पे आप क्लिक कर दीजिए। कस्टमाइजेशन पे क्लिक करने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि इस पर हम कैसे सेटिंग करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले तीन ऑप्शन मिलेंगे आपको, लेआउट, ब्रांडिंग और बेसिक इन्फो। अब बहुत सारे लोगों तो यूज ही नहीं करते इन सबको, लेकिन करना चाहिए। मैं बताता हूँ इसके क्या बेनिफिट है। देखिए एक होता है, सबसे पहले लेआउट की बात कर लेते हैं हम। ये हमारा लेआउट है। अब ये लेआउट एक्चुअल में होता क्या है वो समझाता हूँ। ये हमारा पेज है, ये हमारा होम पेज है एक्चुअल में, ठीक है। ये हमारा होम पेज है और ये देखिए हमारे चैनल का लेआउट है जो सामने से दिख रहा है। यहाँ पे देखिए ये चैनल का लेआउट है, आपको दिख रहा है चैनल लेआउट। इसको हम यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं, ये वाला जो वीडियो ये मैंने एज ए ट्रेलर यहाँ पे लगाया हुआ है। तो ये हमने कहाँ से सेट किया, यहाँ से किया। देखिए हमने यहाँ पे चैनल पे ट्रेलर लगा रखा है। जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया वो पहली बार मेरे चैनल पे आएंगे तो ये वीडियो उनको दिखाई देगा, ठीक है। और जो रिटर्निंग सब्सक्राइबर आएंगे उनको भी यही वीडियो दिखाई देगा। इसको हम चेंज कैसे कर सकते हैं, इन तीन लाइन पे देखिए, रिमूव कर सकते हैं, चेंज वीडियो कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं और चेंज वीडियो कर सकते हैं। तो ये तो हो गया आपका ट्रेलर। ट्रेलर लगा होना चाहिए, इससे काफ़ी बेनिफिट होते हैं। ये हो जाते हैं सेक्शंस हमारे। हमारी जो Playlist होती है वो हमने यहाँ लगा रखी है, देखिए जैसे अपलोड्स लगा रखा है, पॉपुलर अपलोड्स लगा रखा है, फीचर चैनल हमने लगा रखा है, ठीक है। इसके अलावा चाहें तो यहाँ से ऐड कर सकते हैं सेक्शन। सेक्शन पे क्लिक करेंगे, आप चाहे लाइव शोज लगा सकते हैं, पास्ट लाइव स्ट्रीम्स लगा सकते हैं, अपकमिंग लाइव स्ट्रीम्स लगा सकते हैं, सिंगल Playlist, क्रिएट Playlist, मतलब सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देगी। अब देखिए मैं आपको समझाता हूँ दिखाई कैसे देगी। यहाँ पे आपने देखा ये मैंने लगा रखा था पहले अपलोड, उसके बाद पॉपुलर अपलोड, ठीक है। इसको हम यहाँ पे कुछ भी ऐड करके, कुछ भी चेंज करके यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक करेंगे तो पब्लिश यहाँ पे होता है। अब यहाँ पे आप देखिए मैंने सबसे पहले ट्रेलर लगा रखा है, इसके बाद वहाँ पे मैंने सेट किया था अपलोड, तो पहले देखिए अपलोड आ रहा है, उसके बाद पॉपुलर अपलोड यहाँ पे आ रहा है। इसके अलावा अगर और भी कोई हम Playlist बनाते हैं, मान लो फेसबुक के हम Playlist बना रहे हैं, फेसबुक के वीडियोस बना रहे हैं, तो वो भी हम नीचे लगा सकते हैं, और भी जैसे भी हम कर सकते हैं। लेकिन ये पूरा पेज के लेआउट को हम यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप भी ऐसे सेट करके रखिए। बहुत सारे मैं चैनल देखता हूँ, जब चेक करता हूँ कुछ सेटिंग नहीं होती, होम पेज कैसे बिगड़ा हुआ होता है, तो उसको आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसका ब्रांडिंग है, ये लगभग सभी को पता है, फिर भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि यहाँ से आप अपने चैनल का लोगो वगैरह चेंज कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। ये जो बैनर इमेज होती है, ये वाली बैनर, ये बैनर है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला बैनर है, इसको आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है, चैनल को। इसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे तो वीडियो वाटरमार्क है। यहाँ पे वीडियो वाटरमार्क क्या होता है कि यहाँ पे आप एक छोटा सा आपके वाटरमार्क आता है, इसमें आप चाहें तो आप इसको चेंज कर सकते हैं, सब्सक्राइब बटन भी लगा सकते हैं, अपने चैनल का लोगो लगा दीजिए, एंड ऑफ द video लगा सकते हैं, एंटायर वीडियो लगा सकते हैं और कस्टम आप टाइम भी दे सकते हैं। तो मैंने क्या कर रखा है, एंटायर वीडियो लगा रखा है, नहीं पूरी की पूरी वीडियो में ये मेरा वाटरमार्क दिखाई देगा, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं बेसिक इन्फो की। चलिए बेसिक इन्फो में जाते हैं, इसको ही मैं समझा देता हूँ थोड़ा सा आपको। देखिए यहाँ पे आपके चैनल का डिस्क्रिप्शन होता है, यहाँ मैंने चैनल का डिस्क्रिप्शन देखिए लगा रखा है, लैंग्वेज भी हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। मैंने चैनल डिस्क्रिप्शन में ज़्यादा कुछ नहीं रखा, this channel helpful for creator, मैं इतना ही लिख रखा है। बाकी आप चाहें तो इस पेंसिल से क्लिक करके और आप इस, सॉरी इसको मैं भी समझाऊंगा। देखिए अगर आप चाहें तो ये जो क्रिएटर गाइड है इसका नेम यहाँ से चेंज कर सकते हैं इस पेंसिल पे क्लिक करके। लेकिन क्या होगा कि जब हम नेम चेंज करेंगे तो हमारा वेरीफाइड बैच जो है, जो टिक मार्क है, वो एक बार छिन जाएगा, दोबारा हमें अप्लाई करना पड़ेगा। तो आप अगर करना चाहें तो इसको कर सकते हैं, वरना मैं अभी नहीं चाहता, मेरा वेरीफाइड है। बाकी यहाँ से आप नेम चेंज कर सकते हैं। अब ये डिस्क्रिप्शन आपको कहाँ दिखाई देगा, अबाउट में। ये देखिए वीडियो के अबाउट में यहाँ पे दिखाई देगा this channel helpful for creator. तो आप ऐसे अपना अबाउट कितना भी बड़ा अपने हिसाब से लिख सकते हैं। इसके अलावा नीचे आ जाते हैं, नीचे आने के बाद आता है चैनल का यूआरएल। तो ये यूआरएल आप देखिए, ये वाला जो कस्टम यूआरएल है ना, ये होता है आपका मेन यूआरएल, ये आपका आईडी वाला यूआरएल होता है, इसको हम छोड़ देते हैं। तो कस्टम यूआरएल आपको मिल जाता है। अगर कस्टम यूआरएल नहीं लेंगे तो आपके चैनल का ऐसा ऊट पटांग सा नाम आएगा, और यूआरएल ले लेंगे तो YouTube dot com creator guide official, ये मेरा यूआरएल मुझे मिल गया है। इसको लेने के लिए आपके चैनल पर 100 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने चाहिए और 30 दिन पुराना आपका चैनल होना चाहिए। आप यहाँ से कस्टम यूआरएल अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं सोशल मीडिया लिंक। तो यहाँ पे देखिए ये सोशल मीडिया लिंक है, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और भी ऐड यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है, और यहाँ पे कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊँ तो ये देखिए बैनर पे, ये देखिए फर्स्ट 5 लिंक, ये देखिए ये बैनर लिंक्स है। मैं आपको बताता हूँ ये लिंक्स आपको मिलेंगे कहाँ पे। देखिए फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम 3 है और यहाँ पे आप देख सकते हैं बैनर पे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम के लिंक है, यहाँ पे मैंने लगा रखे हैं। कोई इन पे क्लिक करेगा तो सीधा का सीधा फेसबुक पर रिडायरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम लिंक लगा सकते हैं अपने बैनर के। इसके अलावा यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फो में आप चाहें तो अपना मेल आईडी डाल सकते हैं, यहाँ पे आप अपना मेल आईडी डाल सकते हैं बिजनेस पर्पज़ के लिए, और वो यहाँ पे आपका जो है दिखाई दे जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे कोई ईमेल आईडी, कोई भी ईमेल आईडी भर के यहाँ पे डाल दूंगा और डाल के उसको यहाँ पे पब्लिश करना पड़ेगा मुझे यहाँ पे, तो ये हो जाएगा अपना बिजनेस ईमेल आईडी। तो अगर आप स्पॉन्सरशिप करना चाहते हैं तो यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डाल दीजिए बिजनेस वाला। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये ईमेल आईडी अपने चैनल वाला मत डालिए, कोई दूसरा डालिएगा, क्योंकि लोग स्पैम भी करते हैं स्पॉन्सरशिप के नाम पे। तो कोई ऐसा ईमेल आईडी डाल दीजिए जिस पे स्पॉन्सरशिप आए और आप बात कर लें उनसे और यहाँ से आप पब्लिश कर दीजिएगा। तो यहाँ पे अबाउट में आपका एक यहाँ पे मेल आईडी डल जाएगा जिससे लोग आपको कांटेक्ट कर सकते हैं स्पॉन्सरशिप के लिए। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया सारा का सारा। मैंने आपको यहाँ पे पूरा का पूरा सेटिंग्स यूट्यूब का समझा दिया है।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको सभी सेटिंग्स के बारे में पता चल गया होगा। आज आपको कौन सी सेटिंग के बारे में पहली बार पता चला कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करें। इसी तरह का कंटेंट मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।